Hello guys, welcome to ride with engineering. आज हम लेके आए हैं एक नया टॉपिक, एक plaster work में सैंड और cement की क्वांटिटी कैसे निकालें। ये बहुत ज़्यादा पब्लिक द्वारा पूछा गया क्वेश्चन है और हम साइट पे जाते हैं बट ये सब चीज़ें हमें नहीं पता रहता है, जिससे हमें प्रैक्टिकल नॉलेज लेने के लिए इस वीडियो को देखें। और काफ़ी सारे प्रॉब्लम साइट पे आते हैं, जैसे कि plaster work हो रहा है, cement sand उसमें अलग बताना है भाई। अगर आप कॉन्ट्रैक्ट, छोटे मोटे कॉन्ट्रैक्टर के साथ वर्क कर रहे हैं, वो आपसे पूछ देगा cement कितना है और सैंड कितना लगेगा। या आप एक अपना खुद का घर बनाना चाह रहे हैं और plaster work करना चाह रहे हैं, बट आपके पास एक इंजीनियर, आपके पास इतना बजट नहीं है कि आप एक इंजीनियर को हायर कर सकें, तो आप खुद भाई cement sand निकाल सकते हैं। plaster work में कितना cement और कितना सैंड लगेगा वो खुद से भी निकाल सकते हैं। तो खुद से निकालने के लिए भाई इस वीडियो को पूरे एंड तक देखिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर दबा लीजिए। चलिए चालू करते हैं plaster work के लिए। तो बात करें अगर plaster work की, तो कुछ पॉइंटें हैं जो plaster work में हमें फॉलो करना चाहिए। जो सबसे पहले बात करें, पहला point, for wall plastering cement sand ratio जो है वन रेशियो सिक्स। अगर हम लोग वाल का प्लास्टर कर रहे हैं तो cement और सैंड का जो रेशियो हम लोग रखते हैं वह वन रेशियो सिक्स। और अगर सीलिंग की प्लास्टर कर रहे हैं तो cement and sand का रेशियो रखते हैं वन रेशियो फोर। बात करें अगर plaster work की, तो plaster work जनरली 12 से 15 एम एम तक करते हैं। अगर आप एडिशनल अगर कोटिंग कर रहे हैं, मतलब 12 एम एम से अगर अधिक का प्लास्टरिंग आप करवा रहे हैं, जो एज पर क्लाइंट रिक्वायरमेंट भी हो सकता है, तो हमेशा उसे जो मेसन रहेगा, जो मिस्त्री रहेगा, उसे आप दो कोट में करने के लिए बोलिए। और हमेशा चिकन वायर मेश यूज करना चाहिए plaster work में। जहाँ पर ब्रिक वर्क और कंक्रीट का ज्वाइंट है, यानी कॉलम के पास, at the corner of column के पास हमेशा मेसन, चिकन मेसन यूज करना चाहिए, जिससे हमारा प्लास्टर में कभी क्रैक नहीं आएगा। बात करें तो use good quality, quality of cement and sand. Cement में बात करें तो cement की आप, अ, क्वालिटी कैसे चेक करेंगे, इसके लिए अलग से हमने वीडियो डाला है, वहाँ डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दे दिया जाएगा, आप जाके वहाँ से चेक कर सकते हैं। और सैंड की क्वांटिटी, सैंड अगर plaster work में यूज कर रहे हैं तो कोर्स होना चाहिए, यानी मोटा होना चाहिए। जितना आपका मोटा वाला सैंड होगा वो उतना ही अच्छा होगा। अब बात करें cement की, तो cement की एक्सपायरी डेट आपको चेक कर लेना चाहिए। cement की कुछ टेस्टें होती हैं जिन्हें आपको, जो आपके मैनुअली टेस्ट होती है, मतलब आप घर पे भी कर सकते हैं नॉर्मल, उससे आप टेस्ट करिए। क्योंकि भाई अगर आपने प्लास्टर में एक बार पैसा खर्च कर दिया ना भाई, लेकिन वो अगर अच्छा नहीं हुआ तो एक दो साल बाद वो खुद झड़ने लगेगा। आप पेंट कर दीजिएगा या पुट्टी मार दीजिए, वो अच्छा दिखेगा, बट एक साल बाद वो झड़ जाएगा, तो उससे आपको कोई प्रॉफिट ही नहीं हो पाएगा। तो हमेशा एक चीज़ का ध्यान रखें, ये cement की क्वांटिटी अच्छी रखें, इसीलिए cement टेस्ट ज़रूर करें घर पे और इसकी एक्सपायरी डेट ज़रूर याद रखें। एक्सपायरी डेट नब्बे दिनों में एक्सपायर हो जाती है, बट आपको देखना कैसे भाई, नब्बे दिनों में एक्सपायरी हो जाती है, बट बहुत लोग को देखना ही नहीं आता कहाँ लिखा रहता है, कैसे कैसे देखें, वो कोड वर्ड में लिख, कोड वर्ड किसी को समझ नहीं आता। तो इस चीज़ को समझने के लिए हमने एक वीडियो डाला हुआ है ऑलरेडी, उस डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, आप जाएं और वहां से क्लिक करके देख सकते हैं या हमारे प्ले लिस्ट पे जाके देख सकते हैं। और अब बात करें यूज़ में measuring box not pan head for side mixing. अगर आप साइड पे मिक्स कर रहे हैं ना भाई, आप अगर साइड पे मिक्स कर रहे हैं ना, तो आप पेन हेड का, हेड पेन का यूज़ मत करिए, मतलब जो तगाड़ी हिंदी में बोलते हैं उसका यूज़ मत करिए मेरे भाई। वो बहुत जगह से हमने सैंड लिया, अब सैंड जिसमें उठाया वो तगाड़ी सही है, हेड पेन सही है, बट आपने जिसमें cement नापा वो हेड पेन दबा पचका हुआ है। तो ये सब सारी प्रॉब्लम में आती हैं जो आपका आप बना रहे हैं वन रेशियो सिक्स, अब मालूम चल रहा है कि वहाँ वन बन रहा है वन रेशियो सेवन या वन रेशियो फोर, तो इससे आपका अगर वन रेशियो फोर बन रहा है तो कोई प्रॉफिट नहीं है आपका भाई। अगर cement की मात्रा ज़्यादा हो रहा है plaster work में तो क्रैक आने की संभावना है भाई, अगर क्यूरिंग नहीं करोगे। अगर सैंड ज़्यादा हो रहा है तो जाहिर सी बात है स्ट्रेंथ बहुत कम आएगा आपका plaster work में। तो इस चीज़ का बहुत ज़्यादा ध्यान देना चाहिए, उसीलिए हम लोग मेजरिंग बॉक्स का यूज़ करते हैं।
हाँ तो फिर आप देख सकते हैं जैसा कि यहाँ पे अलग अलग टाइप्स में निकाल सकते हैं, जैसे कि जो थिकनेस है हमारा वो 12 एम एम के जगह आपका और ज़्यादा भी हो सकता है, अट्ठारह एम एम भी हो सकता है। बट हमने जो कंसीडर किया है, हमने कंसीडर किया है कि 100 मीटर स्क्वायर प्लास्टर करना है। हमने आपको डेमो देने के लिए ऐसा किया है। अगर आपको ऐसा कुछ डाउट लगता है जिससे आपसे सॉल्व नहीं हो पा रहा है तो कमेंट सेक्शन में आप डाल दीजिए, पिन कर दीजिए हमको, मैं आपको उस चीज़ को सॉल्व करके इसी यूट्यूब चैनल पे आपका नाम लेकर अप-, अपलोड कर दूंगा। तो बात करें तो हमने लिया है 100 metre square plastering area one ratio six, ठीक है, cement sand का, और थिकनेस जो ली है वो 12 एम एम। अब बात कर लेते हैं इसको सॉल्व कैसे करेंगे, चलिए देखते हैं। करें प्लास्टर थिकनेस, जैसा कि हमारा वाल में जो हमने थिकनेस लिया है प्लास्टर का वो है 12 एम एम, ठीक है। तो 12 एम एम में है तो उसे मीटर में कन्वर्ट करेंगे। मीटर में कन्वर्ट करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा कि 1000 से डिवाइड करना पड़ेगा। 1000 से डिवाइड करने के बाद हमारा जो आंसर आएगा वो आएगा zero point zero one two metre. अब बात करें वॉल्यूम की, volume of cement mortar required. अब वॉल्यूम कैसे निकालेंगे भाई, 100 मीटर स्क्वायर तो हमें पता है, तो 100 मीटर स्क्वायर यानी एरिया पता है इनटू जो वाल का थिकनेस है, मतलब प्लास्टर का जो थिकनेस है उसे इंटू कर देंगे तो हमारा वॉल्यूम निकल जाएगा। हमारा वॉल्यूम निकल के आएगा 1.2 मीटर क्यूब, क्योंकि वॉल्यूम है इसलिए क्यूब रहेगा, तो 1.2 मीटर क्यूब, ठीक है। अब बात करें कि ये जो आपने निकाला है वॉल्यूम, ये तो वेट का है, वेट का है, आपने जो वॉल्यूम निकाला है ये वेट है। बट आप अगर ड्राई का पूछें, जैसे आप निकालना क्या चाहते हैं, पहले ये समझिए कि कितना सीमेंट मैं खरीद के लेके आऊँगा, कितना बालू खरीद के लेके आऊँगा, सैंड खरीद के लेके आऊँगा, तो इस चीज़ के लिए हमें ड्राई क्वांटिटी को कैलकुलेट करना है ना। लेकिन यहाँ पे निकला हमारा weight quantity. Dry quantity, quantity calculate करने के लिए आपको एक प्रीवियस वीडियो में मैंने बताया था बल्किंग ऑफ सैंड, नहीं देखे हैं तो फिर जाइए भैया डिस्क्रिप्शन में एक बार देखिए उसको अच्छे से। तो बल्किंग ऑफ सैंड हमने, हम लोग 35% लेते हैं। अगर वेट से हम लोग ड्राई में कन्वर्ट करेंगे तो 35% बल्किंग ऑफ सैंड लेते हैं और 20% वेस्टेज, 20% वेस्टेज। क्योंकि भाई अगर आप बात करोगे यार सैंड की ही, अब सैंड की बात करोगे तो सैंड उठाने में और मिक्सअप करने पे, जैसा कि जान ही रहे हैं मैनुअल मिक्सर मिक्सिंग होता है plaster work में, तो मिक्सिंग करने में 20% तक वेस्टेज आप एज्यूम कर लीजिए, because बहुत सारे प्रॉब्लम आती हैं। cement का बोरी आपने फाड़ा और cement गिर गया, ऐसे बहुत सारी चीज़ें तो हम लोग बीस परसेंट वेस्टेज मान लेते हैं। आप एक बात अपने दिमाग में सोच लीजिए कि अगर आप कम होता है, अगर आपका cement और सैंड कम, अगर आप ज़्यादा मंगा ले रहे हैं तो कोई प्रॉब्लम नहीं है भाई। आपने एक परसेंट ज़्यादा मंगाया तो दूसरे कामों में आपका लग जाएगा, लेकिन कम हो गया तो फिर बहुत प्रॉब्लम आती है। तो इसीलिए हम लोग बीस परसेंट वेस्टेज हम लोग लेके ही चलते हैं, अपना एक सेफ जोन में ही चलते हैं। अगर बीस परसेंट से वेस्टेज ले लिए तो हमारा जो वॉल्यूम आया था, यहाँ पे देख सकते हैं जो हमारा वेट वॉल्यूम आया था वो 1.2 हो गया, और plus one plus zero point two plus zero point three five इसको ऐड कर देंगे तो हमारा जो आंसर आएगा वो 1.86 मीटर क्यूब आएगा। अभी आपको इसमें बहुत ज़्यादा डाउट होगा, जो कि नॉर्मल बच्चों को होता ही है, जो कि जैसे 35 परसेंट बल्किंग ऑफ सैंड है तो हमने thirty five zero point three five ले लिया, यहाँ पे 20 परसेंट वेस्टेज है तो हमने 0.2 ले लिया, बट ये वन कहाँ से आया, ये डाउट बहुत ज़्यादा रहता है। तो इस डाउट को चलिए हम क्लियर करते हैं। ये ये भाई कुछ नहीं है। अगर एक चीज़ आप समझिएगा कि अगर एक के जी आम है, एक के जी क्या है आम, अगर आम एक के जी है और आप आपको किसी ने आम दिया, बीस आम दिया, तो आपका बीस परसेंट इंक्रीजिंग हो गया, मतलब बीस परसेंट इंक्रीज हो गया आम। किसी ने आया और आम दे दिया या बेच दिया आपसे तो बीस परसेंट इंक्रीज हुआ ना मेरे भाई। तो वो बीस परसेंट आप इसमें लिखिएगा तो कैसे लिखिएगा, उसको तो ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो टू आपके पास तो आम नहीं है इस समय, आपके पास जो आम हो गया वो वन पॉइंट टू ज़ीरो हो गया, बीस परसेंट इंक्रीज हुआ यानी वन पॉइंट टू ज़ीरो आपका आम हो गया। इसी प्रकार ये है आपका थर्टी फाइव परसेंट इंक्रीज हुआ plus zero point two percent increase हुआ, बट हमारा पहले से ही वन वन था तो वन में इतना इंक्रीज हुआ ना, इसीलिए वन को ऐड करते हैं। ये बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन रहता है, इसीलिए हमने इसे क्लियर कर दिया, सॉर्ट आउट कर दिया आपको। जैसा कि हम लोगों ने निकाल लिया वन पॉइंट एट सिक्स, ठीक है। अब हमें क्या निकालना है कि इस जो वॉल्यूम निकला ये अपना कौन सा है, ड्राई वॉल्यूम। याद रखना 1.86 मीटर क्यूब अपना ड्राई वॉल्यूम है। तो ड्राई वॉल्यूम तो हमने निकाल लिया, बट उसमें हमारा सैंड कितना लगा और cement कितना लगा इसे कैसे निकालेंगे। तो चलिए आइए, क्योंकि हमारा रेशियो 1.6 है ना भाई, हमारा रेशियो जो है वन रेशियो सिक्स यानी वन cement की क्वांटिटी और सैंड है सिक्स, ठीक।
अभी आप समझिएगा, सम ऑफ रेशियो यानी दोनों की रेशियो को ऐड करेंगे तो आएगा सेवन। तो cement रिक्वायर, अपने को cement कितना चाहिए, तो जो ड्राई वॉल्यूम है भाई, ड्राई वॉल्यूम, हाँ ड्राई वॉल्यूम में इंटू वन बाई सेवन, क्योंकि cement की क्वांटिटी वन है और टोटल जो है सेवन है, तो इसको डिवाइड करने पे हमारा जो आंसर आएगा zero point two six five metre cube. अभी आप समझिएगा zero point two five metre cube, क्योंकि ये हमारा आंसर आ गया। लेकिन जो हमको आंसर चाहिए ना भाई, वो मीटर क्यूब में नहीं चाहिए, हमें बैग में चाहिए cement, क्योंकि हमें बैग में दुकानों पे शॉप पे मिलती है, तो इसीलिए बैग में चाहिए। बैग में चाहिए तो हमें मालूम है एक बैग की वॉल्यूम जो होती है zero point three four seven metre cube इतनी होती है एक बैग का वॉल्यूम। तो हम लोग को जितना रिक्वायर्ड चाहिए उसमें हम अगर बैग का वॉल्यूम से डिवाइड कर देंगे तो हमारा निकल जाएगा कितना बैग चाहिए, समझ गए ना। तो हमारा जो आ रहा है बैग वो आ रहा है seven point six six bags, कि हमें कितना चाहिए, seven point six six bag चाहिए, ठीक है। अब बात करें सैंड रिक्वायरमेंट का, तो सेम प्रोसेस है भाई। से जो ड्राई वॉल्यूम हमारा one point eight six, sorry वहाँ पे वन पॉइंट एट सिक्स होगा, यहाँ पे सेवन लिख दिया हूँ, one point eight six into इसमें जो कि सिक्स है सैंड की क्वांटिटी, तो सिक्स अपॉन टोटल रेशियो यानी सेवन, तो हमारा जो आंसर आ जाएगा one point five nine metre cube. बस यही सिंपल सा फंडा है। हमें यहीं पे सिर्फ दो तीन चीज़ चेंज करते हैं, जैसे cement sand का कहीं पर भी वन रेशियो फोर यूज कर देते हैं, और या तो जो एरिया हमारा वो इंक्रीज करेगा हंड्रेड मीटर स्क्वायर की जगह फाइव हंड्रेड मीटर स्क्वायर या वन ट्वेंटी मीटर स्क्वायर। तो छोटी मोटी चीज़ें हैं, बट वो कॉन्सेप्ट सेम ही रहेगा, प्रोसेस सेम ही रहेगा, बहुत ईजी है भाई। अगर नहीं आया आपको समझ में तो कमेंट में पिन कीजिए, नेक्स्ट वीडियो में हम और अच्छे से समझाएंगे। तब तक के लिए thank you. और भाई इतना मेहनत करता हूँ तो लाइक सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कर देना भाई।